Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Hope सब बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, हम बात करेंगे निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के Chart में, देखेंगे नेक्स्ट वीक में हमें किस तरह का मार्केट देखने को मिल सकता है। ठीक है, लास्ट वीक में हमारा क्या एनालिसिस था, मार्केट किस तरह का रिएक्ट किया, और साथ में डिस्कस करेंगे हम लास्ट वीक का पीएनएल। यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा स्टॉप लॉसेज आपको दिख रहे होंगे। ये भी डिस्कस करेंगे कि हमने लास्ट वीक में प्रॉफिट किया या लॉस किया। निफ्टी के Chart पे अगर आप देखोगे तो लास्ट वीक में हमने डिस्कस किया था कि मार्केट में एक कंफ्यूजन कैंडल बना है। ठीक है, कंफ्यूजन कैंडल बना है तो हमें एक नेक्स्ट वीक में काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट देखने को मिल सकता है। जब भी कंफ्यूजन कैंडल बनता है, कंफ्यूजन कैंडल का मतलब ये होता है कि यहाँ पे मार्केट के जो ट्रेंड है, ट्रेंड में क्लियरिटी नहीं है। ठीक है, ट्रेंड डाउन साइड के लिए है या अप साइड के लिए, वो किसी को क्लियर नहीं है। तो ठीक है, यहाँ पे इसीलिए हमने प्रिडिक्ट किया था कि नेक्स्ट वीक आपको काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देखोगे मार्केट गैप अप ओपन हुआ, उसके बाद ये डिप लगा, फिर मार्केट ने हाई ब्रेक किया, देन क्लोज फिर से मार्केट ने सेम रेंज में किया है जहाँ पे लास्ट वीक में मार्केट ओपन हुआ था। ठीक है, ये कैंडल देखने के बाद कितने मेंबर्स को पता लग गया कि नेक्स्ट वीक में हमारा क्या एनालिसिस रहने वाला है। ठीक है, यहाँ पे वीडियो पॉज करके आप कमेंट सेक्शन में लिखोगे कि अप ट्रेंड रहेगा, डाउन ट्रेंड रहेगा, साइडवेज रहेगा या वोलेटाइल मार्केट रहने वाला है। ठीक है, अभी लिखोगे, अभी इसके बाद मैं बता दूंगा, फिर लिखने का कुछ मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि आपका एनालिसिस खुद से भी कुछ ना कुछ एनालिसिस रहना चाहिए। अगर आपका खुद से एनालिसिस नहीं है तो कहीं ना कहीं आपको मार्केट अच्छे से समझ में नहीं आएगी। इसलिए आपको यही वीडियो को पॉज करके ये लिखना है कि मार्केट में नेक्स्ट जो ट्रेंड रहेगा, अप ट्रेंड रहेगा, डाउन ट्रेंड रहेगा, साइडवेज रहेगा या वोलेटाइल रहेगा। इन चारों में से कोई एक आप कमेंट में लिख सकते हो जो आपको लगता है। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो सेम हमें फिर से कंफ्यूजन कैंडल देखने को मिला है। ठीक है, अब देखोगे तो नेक्स्ट वीक में अब बजट आने वाला है। ठीक है, next week means first Feb को हमारा बजट आ जाएगा, तो वो वीक से पहले हमारा ये लास्ट वीक रहने वाला है। यहाँ भी मुझे लग रहा है कि एक कंफ्यूजन कैंडल हमें फिर से देखने को मिल सकता है। मीन्स यहाँ पे फिर से एक वोलेटाइल मार्केट आपको देखने को मिलेगा। हो सकता है पहले दो दिन दिख जाए या पहले तीन दिन दिख जाए, बट वोलेटाइल मार्केट आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, दूसरा हम डिस्कस करेंगे डेली के टाइम फ्रेम में कि निफ्टी का स्ट्रक्चर किस तरह का दिख रहा है। ठीक है, निफ्टी का अगर डेली टाइम फ्रेम में स्ट्रक्चर देखोगे तो यहाँ पे सेम कंफ्यूजन ही दिख रहा है, अभी कहीं क्लैरिटी नहीं है। अच्छा खासा ट्रेंड हमें यहाँ से ये रेंज के ऊपर देखने को मिलने वाला है, और डाउन साइड अगर हमें एक सेलिंग प्रेशर दिखेगा तो यहाँ से नीचे आपको सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। ठीक है, ये इसके ये लेवल के नीचे अगर मार्केट निकलता है तो मार्केट 17,300 की रेंज तक जा सकता है। ये रेंज के ऊपर मार्केट निकलता है तो आपको 18,850 के रेंज में आपको अपसाइड मार्केट देखने को मिलेगा। बट अभी वो स्ट्रक्चर दिख नहीं रहा है जिस तरह का वीकली कैंडल दिख रहा है। हमें एक वोलेटाइल मार्केट इसी तरह का देखने को मिलेगा जहाँ पे upside down side upside down side आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल सकता है। ठीक है, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में अगर हम आएंगे तो देखेंगे कि पहले क्या चांसेस रहेंगे, मार्केट अपसाइड जाने के लिए चांसेस ज़्यादा हैं या डाउन साइड जाने के चांसेस ज़्यादा हैं, क्योंकि मार्केट कहीं ना कहीं मूव करने वाला है। ठीक है, इसके लिए हम क्या करेंगे कि थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे आ जाएंगे और अपने जो support and resistance हमने ऑलरेडी लगा के रखे हैं उसको हम अनेबल कर लेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप देखो तो रिसेंट हमने डिस्कस किया था मार्केट ये काफ़ी इंपॉर्टेंट एरिया रहने वाला है। ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो मार्केट ने ये एरिया को काफ़ी अच्छे से रिस्पेक्ट किया, यहाँ पे सेलिंग मिला हमें, फिर से मार्केट अपसाइड गया, फिर से सेलिंग देखने को मिला, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है और ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट अपसाइड अच्छा खासा मोमेंटम किया है और सेम ब्रेकआउट एरिया को मार्केट फिर से रिटेस्ट कर रहा है। मीन्स यहाँ से काफ़ी ज़्यादा चांसेस ये रहेंगे मार्केट फिर से आपको 18,100 की रेंज में जाता हुआ दिखे। ठीक है, यहाँ पे प्लान क्या कर रहे हैं हम, ये रेजिस्टेंस एरिया था, ठीक है, यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट किया, ब्रेकआउट दिया, अब फिर से रिटेस्ट करके मार्केट एक बार अपर साइड जाने का ट्राई करेगा। मीन्स पहले चांसेस मार्केट के ये हैं कि मार्केट यहाँ से अप साइड जाए। अब रेजिस्टेंस एरिया थोड़े से स्विच हो जाएंगे क्योंकि हम आधे घंटे का टाइम फ्रेम देख रहे हैं, तो थोड़ा सा हमें इसको एडजस्ट करना पड़ेगा। ठीक है, आधे घंटे के टाइम फ्रेम को आप एडजस्ट करके फिर पंद्रह मिनट पे आप स्विच हो सकते हो। ठीक है, आप यहाँ देखोगे तो हमारा रेजिस्टेंस एरिया कहाँ रहना चाहिए, ये आपका एक रेजिस्टेंस एरिया रहेगा। ठीक है, ये रेजिस्टेंस एरिया आपका सपोर्ट एरिया निकाल देंगे हम। ठीक है, ये रेजिस्टेंस एरिया रहने वाला आपका 18,080। ठीक है, 18,080 मीन्स 18,100 मान के चल सकते हो, आपका ये रेजिस्टेंस एरिया रहने वाला है। ठीक है, सपोर्ट एरिया अभी जहाँ पे मार्केट है वो सपोर्ट एरिया, यहाँ से कहीं ना कहीं चांसेस बनेंगे जो हम फर्स्ट टाइम 18,080, 18,100 को रिटेस्ट कर लें। ठीक है, यहाँ पे अगर कहीं कंसोलिडेशन होता है फिर से ब्रेकडाउन होगा, फिर से आप 18,000 पे जाने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे। ठीक है, अगर यहाँ पे रेंज बनता है, जो रेंज बनने के बाद ब्रेकआउट होगा, फिर हम प्लान करेंगे 18,150 का टारगेट आपको अपसाइड देखने को मिल सकता है। ठीक है, यहाँ भी रेंज बन के ब्रेकआउट होगा तो 18,180 ये एरिया आपका आ सकता है। ठीक है, उसके बाद फिर से मार्केट में सेलिंग आएगा, बेरिश पैटर्न बनेगा तो मार्केट नीचे वाली साइड जा सकता है। ठीक है, नीचे सपोर्ट रहने वाला है आपका 18,000, अगर 18,000 ब्रेकडाउन होगा तो तब आप 17,930 का टारगेट प्लान कर सकते हो। ठीक है, जिसके चांसेस मुझे अभी कम लग रहे हैं क्योंकि फर्स्ट टाइम ये सपोर्ट एरिया के लगभग आया है, तो कहीं ना कहीं इसको एक यहाँ से पुल बैक लेना चाहिए। उसके बाद यहाँ आने के बाद अगर ब्रेकडाउन करेगा तो तब 17,930 तक के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, 930 के बाद आपका सपोर्ट एरिया रहेगा 17,860 की रेंज। ठीक है, साथ में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको एक ट्रेंड लाइन भी दिख रहा है। ठीक है, ये ट्रेंड लाइन काफ़ी अच्छे से रिस्पेक्ट किया, ये एरिया से रिस्पेक्ट किया, यहाँ रिस्पेक्ट किया। अब ये ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन हुआ है, हो सकता है मार्केट फिर से यहाँ से अपसाइड जाए, यहाँ पे आपको ये ट्रेंड लाइन को रिटेस्ट मिले, उसके बाद एक रिजेक्शन आपको देखने को मिलेगा जो आपको फिर से 18,030-40 की रेंज में लेके आ सकता है। उसके बाद उसके बाद डिस्कस कर लेते हैं हम लास्ट वीक का हमारा प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट। यहाँ पे आप देखोगे तो लास्ट वीक में हमने 19 ट्रेड्स लिए, ठीक है, जिसमें 3 ट्रेड मैंने आपको फ्री वाले ग्रुप में भी अपडेट किए थे। बहुत से लोगों का क्वेरीज था कि सर आप फ्री वाले ग्रुप में अपडेट क्यों नहीं देते हो। पहले मैं उसका एक रीज़न बता देता हूँ, वैसे तो बहुत से रीजन्स हैं, कुछ मोटे मोटे रीजंस मैं आपको बता देता हूँ। जैसे यहाँ पे पेड ग्रुप में जितने भी मेंबर्स हैं उनको कहीं ना कहीं कुछ क्लासेस मिलती हैं, कुछ स्ट्रेटजीज मिलती हैं, कुछ माइंडसेट प्रिपेयर किया जाता है। उनके बाद सेम माइंडसेट सेम स्ट्रेटजी पे हम ट्रेड लेते हैं, उनको भी पता रहता है हमने क्यों ट्रेड लिया है, ठीक है, इस ट्रेड को हमने कहाँ तक होल्ड करना है, ठीक है, मुझे कितनी क्वांटिटी लेनी है, मेरा मनी मैनेजमेंट क्या है, सब चीज़ें हम पहले से उसमें सीख के आए होते हैं। ठीक है, जितने भी मेंबर फ्री ग्रुप में, उसमें से कौन मेंबर बिगनर है, कौन मेंबर एडवांस है, मुझे उसका कोई क्लैरिटी नहीं रहती है। ठीक है, फर्स्ट रीज़न यहाँ पे ये कि बहुत से लोग क्या करते हैं, ठीक है, यहाँ पे फर्स्ट ट्रेड में मेरे एक 500 का स्टॉप लॉस लिया मार्केट ने, ये वाला ट्रेड सबने लिया होगा, ठीक है, जितने भी मेंबर्स होंगे, जितने मेंबर्स ने वो ट्रेड देखा होगा डेफिनेटली ये ट्रेड उन्होंने लिया होगा। लेकिन फर्स्ट अगर आपका स्टॉप लॉस लग गया ना, सेकंड के दो ट्रेड आप देखोगे भी नहीं कि भाई मुझे लेने या नहीं लेने, ठीक है। फर्स्ट ट्रेड में ही अगर आपको एक्यूरेसी मिलेगी, प्रॉफिट मिलेगा, आप सेकंड ट्रेड में पूरा पैसा डाल दोगे। अगर पहले स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, सेकंड ट्रेड आप लेने वाले ही नहीं हो, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे सेकंड, उसके बाद हमारा बैक टू बैक दो ट्रेड दिए मैंने, जिसमें आपको लगभग 2500 का प्रॉफिट आपको देखने को मिला। बट ये ट्रेड आपने नहीं ली है। बहुत से लोगों के मैसेजेस थे जब ये स्टॉप लॉस ट्रिगर हुआ, लोगों ने मैसेज किए सर हमारा स्टॉप लॉस लग गया, हमारा लॉस हो गया, हमारा ये हो गया। बट उसके बाद जब मैंने ये वाले दो ट्रेड दिए, अच्छा खासा प्रॉफिट बन गया। लगभग आप देखोगे तो लॉस निकाल के भी 3000 का प्रॉफिट आपको दिख रहा था, ठीक है। बट सेम मैंने जब दोबारा से लोगों से पूछा कि ये वाला आपने ट्रेड लिया था या नहीं लिया था, मैक्सिमम लोगों का ये आंसर था कि सर ये वाला ट्रेड तो हमने मिस कर दिया, हम बिजी हो गए थे, हमने देखा नहीं, ये था वो था। तो इसके पीछे रीजंस ये रहते हैं कि आपको पता नहीं है कि मुझे ट्रेड क्यों लेना है, ठीक है, कब तक होल्ड करना है, उसका रीज़न क्या है, मेरी स्ट्रेटजी क्या है, मेरा मनी मैनेजमेंट क्या है, ये सारी चीज़ें पीरियड ग्रुप में मेंबर्स को पता रहती हैं। जैसे हम टू लॉट से यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हैं, अगर कोई पाँच लॉट पे काम कर रहा है तो वो रेगुलर पाँच लॉट पे ही काम कर रहा है, ठीक है। जैसे रिसेंट अगर आप देखोगे बहुत से मेंबर्स के पीएनएल भी मेरे पास आते हैं, अच्छा खासा वर्क वो कर रहे हैं, ठीक है, खुद से भी ट्रेड ले रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप देखोगे हमारे लास्ट वीक में नाइनटीन ट्रेड्स थे, स्टॉप लॉसेज आप देखोगे 400, 500, 700, 300, 1000, ये हमारे स्टॉप लॉसेज हैं। प्रॉफिट देखोगे 4000, 1000, 2700, 2000, 2500, 2800, ये प्रॉफिट्स हमें देखने को मिले, ठीक है। इसको अगर टोटल हम कैलकुलेट करेंगे तो 16,500 का लगभग का प्रॉफिट बनता है, ठीक है। इतना ज़्यादा वीक जो वॉल्टाइल मार्केट देखने को मिला है, उस वीक में भी हमने लगभग 8000 का प्रॉफिट लिया है, ठीक है। 8390 के लगभग, मीन्स 8300 मान के चल सकते हो या आप इसको 8000 मान के चल सकते हो, ठीक है। ये हमारे स्टॉप लॉसेस हैं, लगभग 8000 के हमारे लॉसेस भी हुए, 800 के लगभग का हमारा ब्रोकरेज है, फिर भी आप 8000 का प्रॉफिट यहाँ से लेके निकले हो, ठीक है। वॉल्टाइल मार्केट में ट्रेड्स ज़्यादा थे फिर भी हम प्रॉफिट लेके निकले, हमारे स्टॉप लॉसेस ज़्यादा थे बट स्टॉप लॉसेस छोटे थे। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि मार्केट में जब भी आपको स्टॉप लॉस देना है, आपको ये आइडिया रहना चाहिए कि मुझे मार्केट को रिफंड कितना देना है। मुझे यहाँ पे लग रहा था कि मार्केट वॉल्टाइल है, इससे बड़ा स्टॉप लॉस मुझे लगता नहीं है कि जेन्युइन है, ठीक है। जो ट्रेड में बड़े स्टॉप लॉस थे, यहाँ पे आप देखोगे बड़े स्टॉप लॉस थे, मैंने मार्केट को बड़े स्टॉप लॉस भी दिए, ठीक है। बट जहाँ पे मुझे लग रहा है कि अब मैं प्रॉफिट बना चुका हूँ, मेरा स्टॉप लॉस छोटा रहना चाहिए, मेरी क्वांटिटी कम रहनी चाहिए, मेरा मनी मैनेजमेंट ठीक रहना चाहिए, तभी मैं पूरा वीक में प्रॉफिट बना के लेके जाऊँगा, ठीक है। लास्ट वीक में अगर आप देखोगे हमारे सात ट्रेड थे, ठीक है, दो स्टॉप लॉसेज वहाँ भी थे, ठीक है। स्टॉप लॉस हमेशा चलता है मार्केट में, ठीक है। फर्स्ट वीक में अगर आप देखोगे तीन स्टॉप लॉसेज थे, ठीक है, और दस में से सात प्रॉफिट्स थे हमारे। और यहाँ पे आप देखोगे लगभग अठारह हज़ार का प्रॉफिट था टोटल, थ्री थाउजेंड माइनस था, फिफ्टीन थाउजेंड के लगभग का प्रॉफिट भी हम लेके गए थे, ठीक है। बात कर ले BANK NIFTY की, ठीक है, BANK NIFTY अगर आप देखोगे तो सेम हमने प्लान किया था, यहाँ पे एक पोल एंड फ्लैग बन रहा है। जितने भी मेंबर्स रेगुलर वीडियो देखते हैं हिट द लाइक बटन. ठीक है, यहाँ पे आप देखोगे तो ये सेम एरिया का लगभग ब्रेकआउट हुआ। ठीक है, मार्केट ऊपर ओपन हुआ, पोल एंड फ्लैग को रिटेस्ट किया, उसके बाद अच्छा खासा मोमेंटम आपको देखने को मिला, जो हमने डिस्कस किया था 42,700 की रेंज में लेके जा सकता है। फर्स्ट टारगेट हमारा ये था 42,500, सेकंड टारगेट 42,600 एंड 700 हमारा फाइनल टारगेट था। ठीक है, 700 के लगभग मैंने आपको कहा था कि वहाँ से आपको एक रिजेक्शन देखने को मिलेगा। ठीक है, इसको अगर 30 मिनट टाइम फ्रेम पे लेके जाएंगे तो हमने सेम एरिया में ऑलरेडी डिस्कस किया था। यहाँ पे एक अच्छा खासा रिजेक्शन आपको देखने को मिला है, यहाँ पे अच्छा खासा रिजेक्शन देखने को मिला है, यहाँ भी अच्छा खासा रिजेक्शन देखने को मिला है, ये रिजेक्शन भी आप देखोगे इसी एरिया से देखने को मिला है। तो मेजर रेजिस्टेंस एरिया आपका यहाँ पे रहने वाला है 42,750 की रेंज में। ठीक है, 750 के ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलेगा तब तक हमें अच्छा खासा ट्रेंड अपसाइड देखने को नहीं मिलेगा। ठीक है, अगर मार्केट यहाँ से अच्छा खासा मूव कर लेता है तब आपको 43,000, 43,200 ये जो टारगेट्स हैं आप वहाँ से प्लान कर सकते हो। ठीक है, डाउन साइड अगर आप देखोगे 42,500 के लगभग हम क्लोज हुए हैं, तो यही एरिया अगर आप देखोगे तो आपका इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया रहने वाला है, क्योंकि एक साइकोलॉजी लेवल है। अगर कल के दिन में मार्केट हल्का फुल्का गैप अप होने के बाद 500 को ब्रेक करता है तब आप फिर से प्लान करोगे 42,400, 42,320 तक के टारगेट आप फिर से यहाँ से डाउन साइड प्लान कर सकते हो। ठीक है, वीकली कैंडल एक बार हम देख लेते हैं क्योंकि वीकली कैंडल हमने देखा नहीं है। ठीक है, वीकली कैंडल में हमने डिस्कस किया था कि निफ्टी से BANK NIFTY का Chart हमें थोड़ा सा बेहतर दिख रहा है। ठीक है, अभी आप स्ट्रक्चर देखोगे तो BANK NIFTY का Chart फिर से सेम एरिया में क्लोज हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी ज़्यादा वोलेटाइल मार्केट हमें BANK NIFTY में भी देखने को मिला है। अच्छा खासा डिप लगाने के बाद फिर से एक अच्छी जगह क्लोजिंग किया, लगभग 130 पॉइंट का गेन के साथ लास्ट वीक का कैंडल क्लोज हुआ। ठीक है, डेली टाइम फ्रेम में इंपॉर्टेंट एरिया आपका कौन सा रहने वाला है, 42,700। ठीक है, 42,700 के बाद नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया रहेगा आपका 43,000। ठीक है, 43,000 से फिर से आपको एक रिजेक्शन ज़रूर देखने को मिलेगा जो फिर से आपको 42,700 की रेंज में लाएगा। होप फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.